नमस्कार साथियों, यह लीगल शब्दों पर आधारित डिक्टेशन है जो 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जाएगी। डिक्टेशन ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। अतः यह द्रष्टव्य है कि प्रस्तुत मामले में इंदिरा कैथी के मामले में अपनाई गई न्यूनतम प्रक्रिया भी जो नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों के विरुद्ध अभिनिर्धारित की गई थी, नहीं अपनाई गई थी और इसलिए आक्षेपित आदेश नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों के अतिक्रमण के कारण दूषित है। विराम। यह आदेश इसलिए भी दूषित है कि अनुचित साधनों में से किसी का भी कोई मामला पिटिशनर के विरुद्ध सिद्ध नहीं किया गया था, जो अध्यादेश एक सौ बावन के खंड एक ब्रैकेट में दो के अनुध्यात है। विराम पैरा। जब एक बार यह अभिनिर्धारित कर दिया जाता है कि परीक्षा के रद्दकरण का आदेश अभिखंडनीय है, तो विद्यार्थी को अपनी टी डी सी की प्रथम वर्ष की परीक्षा के परिणाम के आधार पर टी डी सी कॉमर्स की द्वितीय वर्ष की परीक्षा में बैठने के सामान्य अधिकार से वंचित नहीं किया जाना चाहिए, परंतु यह तब जबकि वह टी डी सी की प्रथम वर्ष की परीक्षा के परिणाम के आधार पर टी डी सी के द्वितीय वर्ष में प्रोन्नति किए जाने के लिए पात्र हो। विराम। यद्यपि थोड़े भिन्न संदर्भ में इस न्यायालय ने उपर्युक्त मत व्यक्त किए थे और यह अभिनिर्धारित किया था कि विश्वविद्यालय परीक्षार्थी को अपने ही दोष के कारण अलाभपूर्ण स्थिति में नहीं डाल सकता। विराम। यदि यह अनुतोष अब नहीं दिया जाता है तो उसका परिणाम यह होगा कि यद्यपि आक्षेपित आदेश अभिखंडित कर दिया गया है, किंतु फिर भी विद्यार्थी ही दंडित होगा और उसके जीवन का एक मूल्यवान वर्ष समाप्त हो जाएगा विराम। क्या यह बात विद्यार्थी के लिए दंड नहीं होगी क्योंकि विश्वविद्यालय द्वारा अनुचित साधनों का कोई निष्कर्ष नहीं निकाला जा सका है, क्योंकि विश्वविद्यालय के आदेश को इस न्यायालय ने अभिखंडित कर दिया है विराम। क्या यह बात दंडादेश को प्रत्यक्षतः अभिखंडित करने के पश्चात दंड की अप्रत्यक्ष पुष्टि के समान न होगी? क्या यह ऐसी स्थिति न होगी जहां कि न्यायालय एक निरीह दर्शक मात्र बनकर रह जाएगा और अन्याय जारी रहेगा? विश्वविद्यालय के अध्यादेश अध्ययन को विनियमित करने के लिए होते हैं और आमतौर पर वे विश्वविद्यालय के आंतरिक मामलों को नियंत्रित करते हैं विराम। तथापि जहां कोई मामला इस न्यायालय के समक्ष आता है जिसमें संविधान के अनुच्छेद 226 के अधीन यह न्यायालय यह महसूस करता है कि न्याय के उद्देश्य की पूर्ति कोई विशिष्ट अनुतोष देने पर ही होगी तो नियमावली या विनियम या अध्यादेश के रूप में अत्यंत तकनीकी उपबंध इस अनुतोष को नहीं रोक सकते जो अनुतोष यह न्यायालय देना चाहता है विराम। संविधान का अनुच्छेद 226 इस न्यायालय को अनियंत्रित शक्ति प्रदान करता है और सभी प्रकार के रिट और निर्देश उस दशा में न्याय करने के उद्देश्य को अभिप्राप्त करने के लिए जारी किए जा सकते हैं जिस मामले में इस न्यायालय का विशिष्ट परिस्थितियों में यह समाधान हो जाता है कि न्याय के समादेश ऐसी अपेक्षा करते हैं विराम। अतः इस अभिवाक को कि विद्यार्थी आक्षेपित आदेश के जो।
अभी खंडित किया जा चुका है, कारण कक्षाओं में हाजिर नहीं हो सका। विश्वविद्यालय द्वारा उस परीक्षा में बैठने के लिए विद्यार्थी को विवर्जित करने के लिए एक हथियार के रूप में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, जबकि एक बार यह न्यायालय इस निष्कर्ष पर पहुंचा है कि आक्षेपित आदेश विधि की दृष्टि से दूषित है। विराम। धन्यवाद साथियों।